इस कौन संस्ता ने विश्व की सबसे बड़ी गीता तयार की है इटली के मिलान शहर में बनी ये गीता अगले हफ्ते समुद्री रास्ते से भारत लाई जा रही है इस महागरंथ का वजन 800 किलोग्राम है और इसे बनाने में डेड़ करोड रुपए की लागत आई है अगर अब यह कहा जाए कि श्री मद भागवत गीता को लेकर कई रिकॉर्ड दुनिया भर में बने हैं एक और रिकॉर्ड इसके साथ जुड़ गया है तो कोई अतिशोक्ती नहीं होगी कली भाई साल में इसकी छपाई हुई है 20 दिसंबर को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के इसकौन मंदिर में इसका लोकारपन करेंगे उनके साथ इसकौन दिल्ली के प्रभारी गोपाल कृष्ण गोस्वामी महराज और कुरुकशेत्र के प्रभारी साक्षी गोपाल दास महराज भी होंगे दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे वजनी गीता फिलहाल दिल्ली में ही रहेगी अभी यह इटली में ही आकर्शन का केंद्र बनी है कुरुक शेत्र में बन रहे श्री कृष्ण अर्जुन मंदिर में वर्ष 2020 के बाद इसे स्थापित किया जा सकता है तब तक इसे दिल्ली स्कौन मंदिर में ही देखा जा सकेगा इसकौन के संस्थापक स्वामी प्रभुपाद की और से गीता प्रचार के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में यह प्रकाशित कराई गई है संस्था से जुड़े वेदांत बुक ट्रस्ट ने इसकी छपाई की है छपाई पर आया खर्च स्कौन के हर सेंटर से एकत्रित किया गया था 11 नमंबर को इसे मिलान में प्रदर्शित किया गया था इस गीता में 670 प्रिष्ट हैं जिनका साइज 2.84 गुणा 2.0 मीटर है इन्हें पलटने के लिए 3 से 4 वेक्तियों की जरूरत पड़ती है यह संथेटिक के मजबूत कागज से तैयार की गई है माना जा रहा है कि इन पर कई प्रकार की धातू लगाई गई है जिनमें प्लेटिनम, सोना और चांदी मुख्य है कवर को स्वर्णिम धातू से तैयार किया गया है समाचार एक्सप्रिस्क्रिपोर्ट यह प्टू आए प्रफ के विद्गर्ण याथ जोती गादन यह प्रफिज काटर रचेंटरी एर-Condition